एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स कौन से हैं इंडिया के, हमने सभी समझा था कि टी, कॉफ़ी, वीट, राइस, ज्वार, इन सब के लिए कौन सा टेम्परेचर फेवरेबल है, कैसा लैंड फेवरेबल है, कौन से स्टेट में ये प्रोड्यूस होते हैं। आज की इस पार्ट टू वीडियो में हम बात करेंगे कैश क्रॉप्स की। तो चलो स्टार्ट करते हैं। कैश क्रॉप्स मतलब ऐसे क्रॉप्स जिसको हम उगाते हैं ज़्यादा प्रॉफिट यानी पैसे कमाने के लिए, इकोनॉमिक इसको हम समझते हैं। तो देखो cotton, cotton is a kharif crop. Cotton holds an important place as a cash crop in Gujarat and in India. At world level India is at the second place in the production. तो अगर हम वर्ल्ड लेवल की बात करें तो इंडिया सेकंड लेवल मतलब सेकंड प्लेस पे है पूरी दुनिया में कॉटन को उगाने के लिए, और गुजरात सब में सबसे ज़्यादा कॉटन उगती है इंडिया में। तो हम लोग क्या करते हैं, इसका यूसेज भी करते हैं, एक्सपोर्ट भी करते हैं। Cotton without seed is obtained from the cotton plant. तो हम लोग क्या करते हैं, कॉटन को कॉटन प्लांट से उगाते हैं बच्चों। इसके कॉटन के कपड़े बनते हैं, बहुत सारी जगह पे कॉटन यूज़ होता है, मेडिकल भी इसका यूसेज है। This cotton is known as white gold. Cotton को हम लोग वाइट गोल्ड भी कहते हैं। Besides the cotton seed oil is use to prepare edible oil. Cotton में से जो सीड निकलता है उसमें से तेल निकालते हैं, उसे कपास कहते हैं और उसे खाया जाता है। And its seed and oil cakes are used as animal fodder. और जो तेल निकालने के बाद जो सीड बच जाता है उसे जानवरों को खिलाने के काम आता है। Black lava soil which can retain humidity for a longer time. Soil with plenty of minerals contains hot and humid climate, 20 degree to 35 degree temperature and 30 to 70 centimeter rainfall etc. are favorable conditions for cotton. तो कॉटन के लिए 20 से 35 डिग्री तक टेम्परेचर चाहिए, 30 से 70 सेंटीमीटर रेनफॉल में भी आराम से उग जाएगा। एक्चुअली ये ब्लैक सॉइल के अंदर उगता है क्योंकि उसके अंदर मॉइस्चर को रिटेन पकड़ के रखने की क्षमता ज़्यादा होती है और इसीलिए कॉटन को हम लोग ब्लैक सॉइल का प्रोडक्ट भी कहते हैं, कॉटन सॉइल भी कहा जाता है ब्लैक सॉइल को प्यार से। The growing season for cotton is about six to eight months. Frost damages the cotton crop. तो ठंड या ठंडी हवा ये सब क्या कर देती हैं, कॉटन क्रॉप को डैमेज कर देती हैं। In India, major cotton producing states are Gujarat, Maharashtra, Telangana, Karnataka, Andhra Pradesh, Haryana, Rajasthan, Punjab, Tamil Nadu, Odisha, etc. As the farmers of Gujarat have accepted BT cotton seeds, तो ये बहुत ही बढ़िया कॉटन सीड्स होते हैं जो गुजरात ने अपना लिए हैं। Gujarat stands first in India in area sown, productivity, total production and quality of cotton. बहुत ही बढ़िया कॉटन की क्वालिटी हमें गुजरात से मिलती है। Cotton is grown more in Surendranagar, Rajkot, Vadodara, Ahmedabad, Sabarkantha, Mehsana, Botad, Bharuch, Kheda Kheda, Surat, Panchmahal, Amreli, Bhavnagar, Patan, Junagadh and Jamnagar districts. तो मतलब आप ये समझ लीजिए कुछ एक आधा डिस्ट्रिक्ट्स को छोड़ के एंटायर गुजरात में कॉटन बड़ी आसानी से उगता है। बच्चों, इस तरीके का मैप आएगा आपके एग्जाम में, आप देख सकते हो ग्रीन कलर में शुगर केन, यानी यहाँ पे उत्तर प्रदेश में काफ़ी उगता है, महाराष्ट्र में उग रहा है। जूट देखो, जूट ज़्यादातर ऐसी जगह पे उगता है जहाँ पे वाटर सप्लाई बहुत ही अच्छी हो, तो ये वेस्ट बंगाल में, झारखंड में बड़ी आसानी से उगता है। तो चलो देखो अब शुगर केन को समझते हैं। अब देखो शुगर केन को देखते हैं। Sugar cane is a major crop in India. Maximum maximum sugar cane is sown in India in the world. In production India rank second after Brazil. Sugar, गुड़ जो आप खाते हैं, गुड़ का, फिर क्या है ये खांडसरी एंड इथेनॉल, इथेनॉल मतलब शराब, are produced out of sugar cane. Ethanol बच्चों अल्कोहल का एक ग्रुप है, एक प्रोडक्ट है, और ये गुड़ को फर्मेंटेशन यानी सड़ाकर बनता है क्योंकि इसमें नेचुरल शुगर होती, ग्लूकोज होता है। Black fertile alluvial lava soil, hot and humid climate, 21 degree Celsius to 27 degree Celsius temperature के बीच में 75 to 100 centimetre rainfall are necessary for sugar cane. Uttar Pradesh is at the top in area sown, but Maharashtra leads in the production. South Gujarat and Saurashtra produce more sugar cane in Gujarat. तो महाराष्ट्र लीडिंग शुगर केन प्रोड्यूस करता है। उत्तर प्रदेश टॉप वाइज मतलब एरिया के हिसाब से सबसे ज़्यादा करता है प्रोडक्शन। गुजरात में, सौराष्ट्र में शुगर केन ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। अब बात करते हैं जूट की। बच्चों जूट बैग्स, जूट के जो बोरे होते हैं वो सब आपने देख रखे हैं। जूट को हम प्लास्टिक का एक सब्सटीट्यूट मानते हैं कि प्लास्टिक को हटाओ और जूट की चीज़ें यूज़ करो। India produces maximum of jute in the world. The jute fibre is called golden fibre. Jute cloth, gunny bags मतलब बोरे, मैट्रेसेस यानी जो वो होते हैं ना पैर पहुंचने के लिए जो हम लोग बन, मैट्रेसेस बनाते हैं बैठने के लिए, ropes, bags, footwears, handicrafts items are made from jute. India has a strong competition from Bangladesh with regards to cheap labor in just industry. Bangladesh में भी बहुत ज़्यादा जूट प्रोड्यूस होता है। Jute requires fertile soil of delta region where new sediment is deposited every year. तो ऐसी जगह जहाँ पे नदियाँ हर साल डिपॉजिट करती हैं बहुत सारी अच्छी मिट्टी को। Hot and humid climate 30 to 40 degree Celsius temperature चाहिए होता है। आप देख सकते हैं कितनी सारी चीज़ें जूट से बनती हैं। Temperature and more than 100 centimetre rainfall. Jute is grown more in Ganga delta in West Bengal, Assam, Bihar, Orissa and Uttar Pradesh. अब बात करते हैं टोबैको की। बच्चों ये सोचते होंगे आप कि टोबैको जैसी हानिकारक चीज़ें क्यों उगाई जाती हैं, क्योंकि टोबैको के ऊपर टैक्स बहुत ज़्यादा लगता है, इससे गवर्नमेंट की बहुत ज़्यादा आवक होती है। टोबैको अब उसके पैकेट के ऊपर इंफॉर्मेशन तो दी ही होती है कि भाई आप इसे खाएंगे आपको कैंसर हो सकता है, जान जा सकती है, फिर भी लोग इसे खाते हैं और अगर नहीं मान रहे हैं तो एटलीस्ट गवर्नमेंट का भला हो, इसलिए गवर्नमेंट टोबैको को उगाने की परमिशन दे देती है। तो देखो tobacco is a kharif crop, sandy loamy soil, 20 degree Celsius temperature and 100 centimetre rainfall are suitable for tobacco cultivation. 100 centimetre जितनी रेनफॉल चाहिए होती है टोबैको कल्टीवेशन के लिए। Soil is determining factor then climate for tobacco cultivation. तो सॉइल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सैंडी लूमी सॉइल होना चाहिए और रेनफॉल से उतना ज़्यादा इसको क्लाइमेट से फ़र्क नहीं पड़ता। Major four countries in the world which grow and export tobacco are China, Brazil, India and USA. Gujarat, Andhra Pradesh, Uttar Pradesh and Karnataka are major states producing tobacco in India. The Charotar region of Kheda and Anand district, Mehsana, Vadodara, Panchmahal grow more tobacco. तो ये गुजरात की अगर हम बात करें, about 80% of beedi tobacco of India is produced in Gujarat. 80% बीड़ी जो बनती है टोबैको का यूज़ करके वो गुजरात में बनती है। Tobacco is used to make gutkha, beedi, cigarette, snuff, etc. Tobacco consume, consumption is harmful to health. Sikkim is the first state to ban tobacco gutkha. तो ये बहुत ही हार्मफुल होता है हेल्थ के लिए। बच्चों आपको बता दूं, जो चारोतर रीजन है, टोबैको जब राइप हो जाता है यानी पक जाता है तो उसकी लीव्स इतनी ज़्यादा गोल्डन हो जाती है कि अगर आप दूर से देखोगे तो आपको लगेगा सोने की खेती हो रही है। इसलिए चारोतर रीजन को गोल्डन रीजन भी कहा जाता है गुजरात का। अब बात करते हैं रबर की। तो देखो रबर भी हमें पेड़ों से ही मिलता है। Rubber is prepared out of milk oozing out from the latex tree. तो लेटेक्स ट्री में से रबर निकलता है। Acetic acid is mixed with the milk collected from the rubber plantations, then it is heated on low temperature of, uh, low temperature to obtain rubber. Acetic acid मिलाया जाता है जो भी हमें लेटेक्स में से मिल्क मिलता है रबर के लिए उसके अंदर, और उसके बाद उसे हीट किया जाता है और लो टेम्परेचर पे। It is used in many industrial products like tyre, tubes, इन सभी में रबर की ज़रूरत पड़ती है। Rubber plantation is carried out in regions. तो खास करके रबर को पाया जा सके, इसीलिए बहुत सारे ऐसे रीजन है जहाँ पे इसके ट्री उगाए जाते हैं hot and humid climate and heavy rainfall के लिए। Malaysia ranks first in the world in rubber production. In India, Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Assam and Tripura are rubber producing states. तो ये सारे के सारे रबर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं इंडिया के अंदर। मेडिसिनल कॉन्डिमेंट्स एंड स्पाइसेस की अगर हम बात करें, यानी मसाले जो मिलते हैं या फिर मेडिसिनल जिनकी अच्छी वैल्यूज़ है जिसके कारण हेल्थ अच्छी होती है, तो Gujarat ranks first in the production of cumin seed यानी जीरा, फेनल यानी सौंफ seed and isabgol in the world. तो गुजरात में इतनी सारी चीज़ें मिलती है, इसलिए गुजरात जोग्राफिकल कंडीशंस के कारण इसीलिए उसके अंदर इंडस्ट्रीज ज़्यादा है और वो एक रिच स्टेट माना जाता है। Besides this India leads in the production and export of dried coriander यानी कि जो धनिया होता है, फेनुग्रिक यानी कि मेथी, मस्टर्ड, सुआ, अजवाइन। India contributes about 35% of the total world production of condiments, यानी 35% वर्ल्ड की पॉपुलेशन को भारत से मसाले जाते हैं। इंडिया ब्लैक पेपर, सिनामन यानी कि हमारी जो दालचीनी वगैरह होती है, क्लोव, लौंग जो होती है, are in high demand in the country and world. Ashwagandha, tulsi, karaitu, mindhi अवल, वाइट मूसली, फिर मधु नशीनी, अशोक, गारमल, लिंडी पीपर, गालो, एलोवेरा, ये सब बहुत ही बढ़िया मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं। घर घर में आपको तुलसी का पेड़ मिल जाएगा। करायतू से हम लोग काढ़ा बनाकर पीते हैं ताकि कोई बीमारी ना हो। एलोवेरा आजकल लोग घर घर में यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो जेल के फॉर्म में फेस पे लगाने के लिए हो या पीने के लिए हो। तो इतने सारे मेडिसिनल प्लांट हम लोगों के आसपास में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। Are included as medicinal plants mint यानी पुदीना, मेंथोल, फिर पालमोजरा, पलमोरोजा, लेमन ग्रास जो हम लोग ग्रीन टी के लिए, फेशियल एक्ने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, हमें आसानी से मिल जाते हैं। Are included as flavoured crops. तो अब बात करते हैं फ्रूट, वेजिटेबल्स एंड फ्लावर्स की। In fruit production India rank second after China. Fruits like banana, mango, apple, grape, naspati, orange etcetera are grown in India. तो ये बड़े ही स्वादिष्ट फ्रूट्स हमारे देश में उगते हैं। Bananas are grown in Tamil Nadu, Gujarat and Maharashtra. Apples in Jammu Kashmir, Himachal Pradesh and grapes in Uttarakhand, Maharashtra, Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Punjab, Tamil Nadu and Andhra Pradesh. As the grape production is less than its demand, it is imported from Afghanistan, Pakistan and Australia. तो हमारे यहाँ पे ज़्यादा ग्रेप प्रोडक्शन नहीं होता, हम लोगों को किशमिश भी चाहिए होती खीर वगैरह में डालने के लिए, ड्राई फ्रूट्स के फॉर्म में भी चाहिए होती है, तो हम लोग अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया से ग्रेप्स को मंगवाते हैं। Besides various vegetables are grown, flowers like rose, juhi, मोगरो, गलगोटा, ये सब भी यहाँ उगाए जाते हैं। पूजा पाठ, शादी ब्याह के साथ श्रृंगार के लिए फूलों की बहुत ज़रूरत होती है।
Thus various crops are grown in India. अब देखो यहाँ पे एक फैक्ट दे रखा है, क्या जानने को मिलेगा। Things to know, with the increasing cultivation for cash crops there is a shortage of grass. Various types of grass like fodder crop जो हमें जानवरों को खिलानी चाहिए भाई, घास फूस, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, सब घास फूस साफ कर रहे हैं, वहाँ पे फसल उगा रहे हैं। तो दराफ यानी गुजरात दराफ एक, अनजान, पूसा येलो अनजान, ये सब बच्चों टाइप हैं ग्रास के। जो गुजरात मार्वल ग्रास, शा, शानियार जो है, जिंजावो, दमन, हेमिता, क्लेत्रिया are grown in Gujarat. तो ये घास जो है शॉर्टेज है इनकी और इनको उगाया जाता है अलग से। Generally all grass type should be harvested in October, that is after four months of sowing them. तो बारिश के सीजन में लगभग इनको बोया जाता है और अक्टूबर में इनको हार्वेस्ट कर लिया जाता है। देखिए टेक्निकल एंड इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स की अगर हम बात करें कि क्या नई नई चीज़ें हमारे इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स में आ रही हैं, टेक्निकल टेक्नोलॉजी की बात करें तो earlier farming was carried out by simple and ordinary farm implements like sickle, spade होए, वो गैती, फावड़ा, बस इन सब चीज़ों से, बुलक कार्ट से, प्लॉ से, इन सब चीज़ों से हम लोग फार्मिंग करते थे। अब मॉडर्न इम्प्लीमेंट्स आ गए, ट्रैक्टर्स आ गए हैं, देखो ट्रेलर्स आ गए हैं, रोटावेटर्स आ गए हैं, कॉमन ये बड़े आसानी से मिल जाते हैं। Besides modern equipment like thresher and harvester भी हमें मिल गए हैं, आसानी से आप फसल काट लो, साफ कर लो। वीट हार्वेस्टिंग के लिए there is an increase in the usage of chemical fertilizer, hybrid seeds. Hybrid मतलब ये जो केमिकली बनाए गए सीड होते हैं, बीटी सीड्स, इंसेक्टिसाइड्स यानी जानवरों को मारने के लिए जो केमिकल होता है। अलग अलग इरिगेशन की फैसिलिटीज़ हमने बढ़ा ली है, ग्रीन हाउस इफेक्ट से बचने के रास्ते सोच लिए हैं। स्टूडेंट ये सारी चीज़ें आप अपने एट्थ स्टैंडर्ड के आप फर्स्ट चैप्टर में क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट में सब सीख चुके हैं। तो चलिए अब देखते हैं टेक्निकल रिफॉर्म्स की अगर हम बात करें, टेक्नोलॉजी में कितने आगे हो गए हैं हमारे जो किसान हैं, तो समझते हैं। The changes which have taken place in seeds, fertilizers and farm implements in India are known as technical reforms. Reforms, re का मतलब होता है फिर से, forms जो बना है। तो पहले हम कैसे बीज यूज़ करते थे, कैसी खाद यूज़ करते थे, कैसे टूल्स यूज़ करते थे खेती बाड़ी के लिए, अब हमने इनमें क्या चेंजेस किए हैं उसी को हम बच्चों टेक्निकल रिफॉर्म्स कहते हैं। The farmer who earlier used leather buckets and water wheel now uses submersible pumps. तो पहले लेदर बकेट्स यानी जैसे टायर होता है, टायर के अंदर पानी डाल डाल के एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते थे, मसंद इसको हिंदी में कहते हैं। और उनके पास में बेचारों के पास में कोई पाइप तो होते नहीं थे, व्हील के मदद से वो जो कुएँ होते हैं उनमें से पानी निकालते थे। अब यूज़ करते हैं सबमर्सिबल पंप की बात करते हैं, मोनोब्लॉक पंप की, सोलर पंप है, ड्रिप इरिगेशन सिस्टम है, स्प्रिंकलर जिससे पूरे खेत में आसानी से पानी पहुंच जाता है, वेस्टेज भी कम होता है। Chemical fertilizers like di ammonia phosphate DAP, nitrogen phosphorus potash NPK, Urea and other bio fertilizers, liquid bio fertilizer, biotech seeds are used. तो बच्चों आप देख रहे हो कि ये अलग-अलग, अ, मतलब मिनरल्स हैं यहाँ पे, जैसे नाइट्रोजन हो गया, फॉस्फोरस हो गया। तो आपने अपने साइंस के चैप्टर में इम्प्रूवमेंट इन क्रॉप प्रोडक्शन के अंदर पढ़ रखा है कि दो टाइप के मिनरल्स, अ, चाहिए होते हैं प्लांट्स को। एक होते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, एक होते हैं माइक्रो। मैक्रो मतलब ज़्यादा अमाउंट में जो चाहिए, माइक्रो मतलब जो कम अमाउंट में मिनरल्स चाहिए, जैसे हमारी बॉडी को कैल्शियम विटामिन चाहिए होता है, बिल्कुल उसी तरीके से। अब देखो farmers are constantly guided through audio, मतलब radio, television, newspapers, DD Kisan channel, SMS on mobile by Kisan toll free number ये दे रखा है। देखो government farm web portals, i Khedut and mobile app like agri market. तो ये सब बच्चों आपको टेंथ स्टैंडर्ड में इसीलिए पढ़ाया जा रहा है क्योंकि अब आप इतने मैच्योर हो गए हो कि अगर आपके आसपास कोई किसान है आप उसे ये चीज़ों से अवेयर कर सकते हो। अगर आपके पेरेंट्स खुद किसान हैं तो आप उनकी मदद कर सकते हो कि भाई इन चीज़, इन चैनल्स पे, इन नंबर पे हम बात करके लेटेस्ट जानकारी जान सकते हैं। तो फिर देखो new agricultural researchers and new techniques are conveyed to the farmers in the villagers by Gram Sevak. तो ग्राम सेवक क्या करते हैं, फार्मर्स को सारी इंफॉर्मेशन देते हैं। फिर देखो a farmer training centre is established in every district headquarter wherein the farmers are given training. तो हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक ट्रेनिंग सेंटर, एक हेडक्वार्टर बना दिया गया है जहाँ पे फार्मर्स को ट्रेनिंग दी जा सके कि किस तरीके से आप किस टाइम पे बढ़िया से बढ़िया खेती कर सकते हैं। Recent information and guidance are provided to the farmers through agricultural fairs in Gujarat. तो गुजरात में ऐसे मेले किए जाते हैं जहाँ पे इंफॉर्मेशन और गाइडेंस दी जाती है। Agricultural university and agricultural colleges are established in every state. Agricultural university are established at Dantiwada, Junagadh, Anand, Navsari in Gujarat. तो ये बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे आप डिग्री ले सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब्स कर सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं और इस एक ये जो हमारा देश है कृषि प्रधान देश, इसको और भी ज़्यादा सुनहरा बना सकते हैं। These universities carry our research and prepares new experts in agriculture. Besides these, Indian Council for Agricultural Research, ICAR and Department of Agricultural Research and Education, DARE, DARE are active at national level. तो अभी हमने ऊपर जो यूनिवर्सिटीज़ देखी वो गुजरात के लिए थी और ये जो है इंस्टीट्यूट्स ये नेशनल लेवल के हैं। अब देखो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म की अगर मैं बात करूँ, इंस्टीट्यूशंस में कैसे रिफॉर्म हो रहे हैं, तो देखो the reforms connected with land ownership, crop subsidy and sale of farm produce are considered to be the institutional reforms in India. किसको हम ज़मीन दें, क्रॉप्स के ऊपर किसानों को सब्सिडी यानी कम दाम में हम कैसे ख़रीदें या उनको कैसे कम दामों में बीज दें, सेल को हम कैसे बढ़ा सकते हैं, ये सब इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स हैं। देखो government has discarded landlordism and stop the exploitation of farmers. Landlordism ये जो था पहले के समय में जो ये होते थे ज़मींदार, ये सब गवर्नमेंट ने बंद कर दिया है। गरीब किसानों का एक्सप्लॉयटेशन यानी जो शोषण होता था उसको रोकने की पूरी कोशिश की गई है। Under the law land to the tiller, जो ज़मीन में काम करेगा मिट्टी उसी की है, ज़मीन उसी की है। Land tenancy act, the land tillers have been given their right to become the land owner, और जो उस ज़मीन पे काम करेगा वही उस लैंड का मालिक है, ये उनको अधिकार दिया गया है। The disparity among the land owners had been removed by Land Ceiling Act. तो ये जो भेदभाव, ये जो लड़ाई झगड़े थे, ये सब बंद कर दिए गए हैं लैंड सीलिंग एक्ट के द्वारा। Farmers are given financial help for crop subsidy by Kisan Credit Card and by nationalized and cooperative banks. तो चाहे नेशनलाइज्ड बैंक हो या फिर लोकल बैंक्स हो, हर जगह से किसान क्रेडिट कार्ड यानी आप पहले आप पैसे ले जाइए, आप अपनी फसल उगा लीजिए, फिर धीरे धीरे लोन के फॉर्म में उसको चुका दीजिए। Farmers are given full insurance protection of their crops through Prime Minister Crop Insurance Scheme. अगर कीड़े फसल को खा गए या बाढ़ आ गई, तूफान आ गया, किसी भी कारण से अगर फसल खराब हो जाती है तो फसल का इंश्योरेंस स्कीम जो है Prime Minister Crop Insurance Scheme के तहत फार्मर्स को पूरा का पूरा इंश्योरेंस का पैसा या हेल्प मिल जाएगा। When the crops fail due to drought or through excessive rain, farmers are given financial help by government. अगर सूखा आ जाता है, बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है, तो फाइनेंशियल हेल्प गवर्नमेंट फार्मर्स को देती है। By providing legal support, an open auction process is made widespread for the sale of farm products in the marketing yards. तो अगर मतलब किसी को सपोर्ट चाहिए, किसी किसान को, तो लीगल सपोर्ट दिया जाता है ताकि वहाँ पे ऑक्शन यानी बोली लगाई जाती है, जो सबसे ज़्यादा बोली लगाएगा उसी को पूरा फार्म का प्रोडक्ट मिल जाएगा, बेचा जा सकता है किसान के द्वारा, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा सके। मार्केट यार्ड्स में आपने देखा होगा बहुत जगह पे A M C P market yards होते हैं और ये होते हैं, तो उनमें इस तरीके के ऑक्शन लगते हैं। Facilities like cooperative societies, market associations, cooperative warehouses, cold storages, transportation and communication, etc. have been provided that farmers would get the minimum support price of the farm products. तो ये अलग अलग कोल्ड स्टोरेज कह लो, ट्रांसपोर्टेशन कह लो, कम्युनिकेशन कह लो, ये सब उन्हें कम से कम दाम पे गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है ताकि वो उससे फ़ायदा ले सकें। Following organisations are operating for the purchase of farm products from the farmers at support prices. तो यहाँ पे बच्चों नीचे कुछ आपको ऑर्गेनाइजेशंस के नाम दे रखे हैं जो फार्मर्स को सपोर्ट करते हैं उनसे आ, मतलब सही दाम में फसल को खरीदने के लिए। तो देखो National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India N A F E फिर Gujarat cooperative oil seed growers federation तो ग्रोफेड, फिर नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड तो एनडीडीबी। तो ये अलग अलग यहाँ पे डेयरी की बात क्यों आई? क्योंकि बच्चों बहुत से लोग पशुपालन करते हैं, दूध बेचकर भी अपना बिजनेस करते हैं। फिर देखो अब ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करते हैं, हरित क्रांति। भाई किस तरीके से ग्रीन रेवोल्यूशन आया हमारे देश में, किसान ने बहुत अच्छी मेहनत करके जो फसल प्रोडक्शन में इंक्रीज करवाया उसकी बात करते हैं। Green revolution took place in our country in the decade of 1960. But before that, there was a time when there was an acute shortage of food grains in the country. तो 1960 से ही ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ। उससे पहले के समय में बहुत ही ज़्यादा खाने की तंगी थी। आपने अगर अपने लोअर स्टैंडर्ड्स में पढ़ा है तो ब्रिटिशर्स के टाइम पे तो ऐसे समय भी आए थे जब लोग भूख से मर गए थे। अप्रॉक्सीमेटली 15 लाख से ज़्यादा लोग भूख से मरे हुए पाए गए थे उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन के आसपास। In an agrarian country had to import food grains, the country was struggling against such dependent conditions. तो जो देश जहाँ पे खेती सबसे ज़्यादा प्राइमरी ऑक्यूपेशन है, लोग जहाँ पे खेती करते हैं, उस देश को जब बाहर से फसल मतलब क्रॉप्स मंगवाने पड़े, अनाज मंगवाना पड़े, तो उस देश की क्या हालत होगी सोचिए। The extraordinary increase in the agricultural production because of improved seeds, increased use of chemical fertilizers, intense efforts of the farmers, widespread arrangement for electricity distribution, improved facilities in irrigation is known as green revolution. तो ये बच्चों बहुत ज़्यादा ध्यान रखना, अच्छी क्वालिटी के सीड यूज़ करना, केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज़, इलेक्ट्रिसिटी का सही मायने में डिस्ट्रीब्यूशन, पानी की व्यवस्था, ये सब जब किया गया तब रियल में ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ, ये हम कहते हैं। Main objective of the green revolution was to increase agricultural production. एक ही आ, मतलब कहते हैं ना आ, गोल था कि भाई हम लोग एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को बढ़ा दें, ये ग्रीन रेवोल्यूशन का मेन ऑब्जेक्टिव था। Farmers were encouraged to use chemical fertilizers and insecticides more. Farmers को एनकरेज किया गया था कि भाई आप ज़्यादा से ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइजर, इंसेक्टिसाइड का यूज़ करो। This lead to attain the target to increase the agricultural production. इससे क्या हुआ, जो हमने टारगेट बनाया था वो हमने अचीव किया। There has been a record production of wheat and paddy due to green revolution. तो रिकॉर्ड बताते हैं कि हमने टारगेट अचीव किया, वीट और पैडी में हमने एकदम धूम रिकॉर्ड बना दिया था ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद। Where there was a scarcity of food grains in the country, today there is sufficient storage of food grains. जहाँ पे हमारे देश में पहले खाने पीने की अनाज की कमी थी, आज हमारे पास में खूब हमारे अनाज के भंडार भरे हुए हैं।
Once drought was a hazard of regular interval in India. Its adverse effects are not seen after the green revolution. पहले तो आप ये समझ लो सूखा यानी बारिश ही सबसे बड़ा कारण होती थी, क्योंकि बारिश नहीं होती थी रेगुलरली तो उसके कारण फसल ढंग से उगती ही नहीं थी। आपने आमिर खान की मूवी देखी होगी लगान, उस मूवी में कैसे दिखाया गया है बारिश के इंतज़ार में किसान कैसे मर रहे होते हैं। तो इस तरीके से बच्चों ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद जब हमने इरिगेशन के नए मॉडर्न मेथड्स बना लिए, फिर ये दिक्कत कभी नहीं आई। Due to the buffer stock of food grains, the conditions of drought of scarcity are faced conveniently. तो हमारे पास में पहले स्टॉक नहीं होते थे, इसलिए उस समय हमें बड़ी दिक्कत आती थी ड्रॉट का यानी सूखे का सामना करने में। अब हमारे पास सब कुछ है आराम से, तो हम आराम से सूखे का सामना कर सकते हैं। The self sufficiency in food grains is a landmark of historic achievement of green revolution. Today, the production of cash crops has increased and the production of pulses and other cereals has decreased. With the repetition of same crop to reach the stage where other countries of the world have progressed using better technology in agrarian field, we will have to be ready for next green revolution. आज हम ऐसी एक मतलब स्थिति में है जहाँ दूसरी कंट्रीज़ और भी ज़्यादा बेटर चीज़ें यूज़ कर रही है, हम भी अब शायद नेक्स्ट ग्रीन रेवोल्यूशन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। अब देखो role of agriculture in Indian economy, भाई क्या इम्पोर्टेंस है, किसान जो होते हैं वो ज़्यादा तो बेचारे कमाते ही नहीं है, तो क्यों ना सब लोग किसानी छोड़कर ये फार्मिंग छोड़कर वाइट कॉलर जॉब कर लें। देश को क्या मिलता है आखिर, किस तरीके से देश कमाता है एग्रीकल्चर से, तो समझते हैं। देखो agriculture is the main occupation in India, main रोजगार है। The pressure which India had at the times of independence is now reduced somewhat. However, it is it still has an important contribution in Indian economy. It provides employment to about one half of the population of country. तो एग्रीकल्चर हमारे देश की कम से कम वन हाफ जितनी पॉपुलेशन को जॉब देती है, एम्प्लॉयमेंट देती है। Agriculture holds about 17% of total gross domestic production GDP. तो जो 17% जो भी डोमेस्टिक प्रोडक्शन जीडीपी रेट होती है वो एग्रीकल्चर देती है। Paddy, wheat, oil seed, cotton, jute, sugar cane, tobacco, potatoes etcetera are major agricultural products of India. Much foreign exchange is earn from their export. हम इन चीज़ों को जब बाहर बेचते हैं तो हमें बहुत सारे पैसे मिलते हैं। India rank second in the world in agrarian production. तो भारत सेकेंड नंबर पे आता है ये सारी चीज़ों को प्रोड्यूस करने में। इंडस्ट्रीज़ लाइक कॉटन टेक्सटाइल यानी कपड़े बनाने वाली, sugar, paper, oil are well as the industries regarding the food processing get their raw material from agricultural products. तो बच्चों आपने देखा है आप लोग चिप्स खाते हैं या कॉटन के क्लोथ्स पहनते हैं या अच्छे से अच्छी महंगी से महंगी नोटबुक यूज़ करते हैं।
तो उसके जो पेपर होते हैं या कॉटन की जो कपड़े होते हैं या जो चिप्स खाने के लिए जो आलू होते हैं, वो सब हमारा एग्रीकल्चरल फार्म ही तो देता है बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ को। Agricultural agriculture produces food to the people of India. The Indian contribution is not consistent in the world agricultural market because of irregular and uncertain rain and inadequate facilities for irrigation. तो बस ये कंसिस्टेंट नहीं है वो इसीलिए क्योंकि हमारे देश में पानी की कोई बहुत बढ़िया व्यवस्था अभी तक नहीं है और अभी भी आ, मतलब अवेयरनेस उतनी नहीं है। बस यही चीज़ों को अब हमें और इम्प्रूव करना है। Food security is necessary for any country today. तो देश में अगर खाना नहीं होगा तो लोग क्या करेंगे? तो फूड सिक्योरिटी सबसे ज़्यादा है हर देश के लिए आज के समय में। If the demand for the food grains is increasing and if the food grains have to be imported, then the political independence of that country may be at risk. अगर आज हमारे देश में खाने की कमी हो जाए और हमें खाना दूसरे देशों से मांगना पड़े तो इससे ज़्यादा बुरी हालत किसी भी देश की नहीं हो सकती। We have become self-reliant in the field of grain production due to green revolution. Along with the increase in farm production, there is an increase in population of the country also. तो अगर आज खेती बढ़ी है तो ये ना भूलें कि हमारे देश की जनसंख्या भी बढ़ रही है। इन 1951 की अगर हम बात करें, इंडिया की पॉपुलेशन सिर्फ 36 करोड़ 10 लैक्स थी और आज मोर देन 25 करोड़ बच्चों आपके किताब में लिखा है, लेकिन करंट सिनेरियो ये है कि मोर देन 135 करोड़, 135 करोड़ हो गए हम। अभी तो 100 साल भी कंप्लीट नहीं हुए, तो मतलब दुगने नहीं, हम तो बहुत ही ज़्यादा स्पीड से बढ़ रहे हैं और उतनी स्पीड से तो हमारा प्रोडक्शन बढ़ नहीं रहा है। This has increased the demand for food grains. However, there has been an increase in the production of food grains in our country during last 5 years. तो हमने प्रोडक्शन तो लास्ट 5 इयर्स में बहुत ही अच्छे से किया है। जैसे 1950-51 में इंडिया का produced, India had produced 51 crore tons of food grains, which had increased to a record level of 265.04 crore tons in 2013-14. तो यहाँ पे हमने प्रोडक्शन में भी इंक्रीज़ कर लिया है। 2013-14 की हम बात करें तो बच्चों, अ, मतलब ये बुक भी अभी काफ़ी पुरानी हो गई है, समझ के चलिए कम से कम 7 से 8 साल तो ये पुरानी चली रही है, तो तब तक का ही रेशियो हमारे पास है। With the food grains which we have today, the minimum requirement of the country can be fulfilled. It is necessary to maintain buffer stock and to increase it. तो हमारे पास में अनाज के जो भंडार हैं इन सबको मेंटेन करना भी बहुत ज़रूरी है। By the buffer stock of the grains, the scarcity of the grains can be prevented during droughts or in case of inadequate production of the food grains. तो हमें जो एक्स्ट्रा जो फूड स्टॉक को रखना चाहिए, क्योंकि अगर कभी सूखा हो गया या कोई और कारण हो गया तो हमारे देश में खाने की कमी ना हो।
The wastage of food grains can be prevented by implementing the techniques to preserve the grains in warehouses. The hunger of thousands of families can be satisfied if the buffer stock is distributed among them free of charge. तो अगर हर साल अगर प्रोडक्शन अच्छा होता है, जो भी हम बचा के रखते हैं वो हम बांट सकते हैं गरीबों में फ्री में, अगर हर कोई अच्छे से खाने का वेस्टेज ना करे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं बच्चों जो खाली पेट रात को सोते हैं। It is strong necessity of the time to stop the wastage of food grains. It is necessary to strengthen food stocking and the arrangements to conserve it. It is good beginning that the government had made provisions to supply the food grains up to the pe-, poor people through the Food Security Act. तो ये बहुत अच्छी बात है कि भाई गवर्नमेंट अब क्या कर रही है, गरीबों तक कम से कम दाम में राशन के थ्रू या कैसे भी फूड पहुंचा रही है गरीबों को, क्योंकि बच्चों गरीबों तक खाना पहुंचाना भी ज़रूरी है। हम वेस्ट ना करें फूड को, ये सबसे बढ़िया होगा। Impact of globalization on Indian agriculture. Globalization का मतलब ये होता है बच्चों सारे विश्व को हम एक बिजनेस से जोड़ दें। आप जैसे इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप सब कुछ यूज़ करते हैं, किसी भी देश के किसी भी कोने में कनेक्ट कर सकते हैं, उसी तरीके से हम किसी भी देश के किसी भी कोने से बिजनेस कर सकें। इससे क्या फ़र्क पड़ रहा है हमारे भारतीय agriculture पे, वो समझते हैं। तो देखो, the policy of globalization has been implemented with the purpose that the Indian farmer can sell his farm products in the world markets and can earn profit. Many changes took place in the agricultural field due to globalization. The process to export or import crop productions is made very simple. तो ग्लोबलाइजेशन के बाद में जो गवर्नमेंट ने ये जो, अ, छूट छाट दी होती है, लिबर्टी दी होती है कि आप कहीं पे भी बिजनेस कीजिए, इंपोर्ट ड्यूटी एक्सपोर्ट ड्यूटी में जो राहत दी होती है, इससे क्या होता है कि अगर हमारे देश में कोई अलग चीज़ उग रही है जो हम किसी दूसरे देश में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, तो किसान एनकरेज, एनकरेज्ड फील करते हैं और उस आराम से अच्छे पैसे कमा सकते हैं। Cotton, chillies and til, til are now available in Chinese markets and various fruits from world are now available in Indian market. The costly genetically modified BT seeds sold by multinational companies are now available in India. तो ये जो बीटी सीड्स होते हैं, जो अच्छे बहुत ही हाइब्रिड सीड्स होते हैं, जो अच्छा प्रोडक्शन देते हैं, ये हमारे देश में पहले थे ही नहीं, लेकिन अब हम दूसरे देश से जब इनको खरीद सकते हैं तो हमारी फसल बहुत ज़्यादा अच्छी होगी, हम ज़्यादा कमा सकेंगे। The production of cotton and maize has increased. With the import becoming smoother, the domestic farm products have to face tough competition. लेकिन यहाँ पे फ़र्क कहते हैं ना, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, every coin has two sides, या हर चीज़ की अच्छाई भी है बुराई भी है। अब क्या होता है, हम अच्छी चीज़ें बाहर से आसानी से इम्पोर्ट कर लेते हैं, हमारे देश का ही जो फिर, अ, जो चीज़ें होती है उसको टफ कंपटीशन फेस करना पड़ता है। Some products have gain global markets, hence the necessity of registration of their parents. It is necessary to register qualitative farm productions as national patent in the world market.
अगर हम किसी भी चीज़ को पूरी दुनिया में बेचना चाहते तो हमें उस हिसाब से उसकी क्वालिटी प्रोड्यूस करनी पड़ेगी और हम पेटेंट ले सकते हैं कि भाई ये चीज़ पूरी दुनिया में हम ही सबसे ज़्यादा बेटर प्रोड्यूस कर सकते हैं तो फिर क्या होगा, दुनिया में हर जगह से हमारे पास में डिमांड आ जाएगी। To face the competition in agricultural products in global markets, India will have to adopt new technology and concentrate on quality. तो हमारे पास में न्यू टेक्नोलॉजीज होनी चाहिए, हमें क्वालिटी पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्वांटिटी पे तो देना ही पड़ेगा क्योंकि पॉपुलेशन इतनी बढ़ गई है, क्या करें, मगर क्वालिटी अगर नहीं होगी तो फिर हम अच्छा एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। A series of planned steps will have to be taken to increase the economic prosperity and solidarity of people. तो बहुत सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी पड़ेंगी जो अभी बताई जाएगी कि भाई कैसे हम बहुत ज़्यादा पैसा भी कमा सकते हैं और अच्छा ही भी। तो देखो, with increasing population the probable future increase the demand for agricultural products and to maintain the march to economic progress it is necessary to arrange the strategy for second green revolution. तो जैसे ही 1951 में हमने ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत की 60 में, 1960 में, और हमने पूरा नक्शा बदल दिया एग्रीकल्चर का, वैसे ही अब हमें दूसरी स्ट्रेटजी बना।